हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ किचन के कुछ छोटे छोटे टिप्स शेयर कर रही हूँ, जो आपके रोज़मर्रा के काम को बेहद ही आसान बना देंगे और आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी। दोस्तों, आप मेरी वीडियो किस शहर, किस देश से देख रहे हैं, मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा, जिससे मैं आपका धन्यवाद कर सकूँ। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं पहली यूज़फुल टिप। दोस्तों, ये टिप है वॉशिंग पाउडर को लेकर। कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जो जल्दी साफ़ नहीं होते हैं, तो इसमें मैं ऐसा क्या मिलाऊंगी जिससे आपकी मेहनत आधी हो जाएगी और आपके कपड़े बिल्कुल चमकदार हो जाएंगे। तो मैं इसमें मिलाने वाली हूँ बेकिंग सोडा। इसे खाने वाला सोडा भी बोलते हैं। तो इसमें मैं एक चम्मच के आसपास इसको डाल दूँगी। आप देखेंगे कि आपके जितने भी कपड़े गंदे होंगे, जैसे शर्ट की कॉलर, सॉक्स हो गए, इन सबको साफ़ करने के लिए एक्स्ट्रा इफेक्ट की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप इसमें सोडा डालते हैं और इसको मशीन में डालकर धोते हैं तो बिना रगड़े, बिना मेहनत के आपके कपड़े साफ़ हो जाएंगे। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। नेक्स्ट टिप हमारी इस तरह के पैजामे को लेकर है। दोस्तों, पैजामे में इस तरह के टैग लगे हुए होते हैं जो कि बच्चों को बहुत ही तंग करते हैं। बड़े बच्चे तो बता देते हैं, मगर जो छोटे बच्चे होते हैं उन्हें इससे काफ़ी इरिटेशन होता है और वो बता भी नहीं पाते हैं, जिससे वो चिड़चिड़े से हो जाते हैं। तो इसे निकालना बेहद ही आसान है। पहले आप इसे कट कर लीजिए, उसके बाद सुई या सिफ्टी पिन की मदद से इसे हल्का हल्का सा रब करिए। हल्का हल्का सा जब रब करेंगी तो इसके जो धागे हैं वो खुल जाते हैं और इसे फिर आप आसानी से निकाल सकते हैं। इससे आपके पैजामे में जो इंटरलॉक है वो नहीं खुलता है, क्योंकि आप सेफ्टी पिन से इसे हल्का हल्का सा रब कर रहे हैं। इससे इसकी सिलाई और इंटरलॉक जो है वो बिल्कुल भी नहीं खुलता है। देखिए, सेफ्टी पिन से रब करने के बाद ये कितनी आसानी से निकल जा रहा है। देखिए, ये बिल्कुल साफ हो गया है। मैं आपको दिखाती हूँ कि ना तो इसका इंटरलॉक खुला है, ना ही इसकी सिलाई खुली है। इसके धागे एक एक करके निकल जाते हैं। देखिए, ये पूरी तरह से निकल गया है और इंटरलॉक भी नहीं खुला है और इसकी सिलाई भी नहीं खुली है। देखिए, इसकी ना तो सिलाई खुली है ना ही इंटरलॉक खुला है। तो आप इस आसान टिप के जरिए बच्चों के कपड़े पे जो टैग लगा हुआ है उसे आप निकाल सकते हैं। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो देखते हैं दूसरी टिप। दोस्तों, जो लोग सिलाई करते हैं उनके पास इस तरह के इंची टेप होते हैं और अगर इसे सही तरीके से ना रखा जाए तो ये बहुत ही जल्दी उलझ कर टूट जाते हैं। तो इसे पहले आप सही तरीके से रखिए, जैसे मैं मोड़ रही हूँ उस तरह से पहले आप इसे मोड़ लीजिए।
आप अगर किसी भी सामान को सही तरीके से रखेंगे तो वो काफ़ी लंबे समय तक चलता है। तो आप इंची टेप को पहले इस तरह से मोड़ लीजिए। इस किनारे वाले हिस्से में लोहा लगा हुआ होता है, मगर इसमें नहीं लगा हुआ है। इसमें एक छेद है तो मैं इसमें एक रबड़ लगा दे रही हूँ। रबड़ को लगाने के बाद इसका आप एक लूप बनाकर ऊपर की तरफ खींच दीजिए। उसके बाद इसे आप इंची टेप पर लगा दीजिए। इस तरह से आपका इंची टेप खुलेगा नहीं और ये लंबे समय तक सही रहेगा। आई होप आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो देखते हैं दूसरी टिप। दोस्तों, गर्मियों का मौसम है और धनिया काफ़ी महंगी मिलने लगी है, तो हम धनिए को किस तरह से रखें कि ये लंबे समय तक सही रहे, क्योंकि गर्मी के मौसम में धनिया सूखने लगता है और पीला पड़ने लगता है। तो इसके लिए जैसे ही आप धनिया लाएं उसी तरह से आप इसे रखें, इसे आपको धुलने की ज़रूरत नहीं है। तो इसके लिए आप ले लीजिए पेपर बैग। ऐसे पेपर बैग हमें मार्केट से बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं, तो आप पेपर बैग ले लीजिए और उसमें धनिए को इस तरह से लपेट दीजिए और जो ये किनारे हैंडल वाला पार्ट है उससे आप एक लूप बनाकर इसे कवर कर दीजिए। पेपर बैग होने की वजह से इसमें एयर आती जाती रहेगी, जिसकी वजह से ना तो धनिया सूखेगा ना ही ख़राब होगा। ये लंबे समय तक इसी तरह से फ्रेश बना रहेगा। आई होप आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो देखते हैं दूसरी टिप। ये टिप हमारी लहसुन को लेकर है। लहसुन छिलना किसी को पसंद नहीं है, क्योंकि लहसुन छिलने की वजह से हमारे नाखूनों में दर्द होने लगता है। बड़े लहसुन को छिलना तो आसान है, मगर जो छोटे लहसुन होते हैं उन्हें छिलना तो काफ़ी मुश्किल का काम लगता है और हमारे हाथ में भी दर्द होने लगता है। तो मैं आपके साथ एक छोटी सी टिप शेयर कर रही हूँ, जिससे आपको लहसुन छिलना बेहद ही आसान लगने लगेगा। तो आप ले लीजिए एक कप। आप इसकी जगह बाउल या फिर गिलास का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसके लिए कप का इस्तेमाल किया है। तो आप एक कप ले लीजिए और उसमें सारा लहसुन डाल दीजिए। जितना लहसुन आपको छिलना हो उतना लहसुन आप उसमें डाल दीजिए। अब ले लेना है हमें एक कुकर और गैस को ऑन कर देना है और गैस के ऊपर हमें रख देना है कुकर। अब हम इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी और इस पानी को हम गर्म होने देंगे। जब पानी अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तब हम गैस को बंद कर देंगे। देखिए पानी अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। हमें लहसुन को उबालना या फिर पकाना नहीं है। अब इस गर्म पानी में हम कप को रख देंगे और कुकर का ढक्कन लगा के 10 से 15 मिनट तक हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट के बाद हम कुकर को खोलेंगे। कप गर्म नहीं हुआ है, इसे आप आसानी से निकाल सकते हैं।
अब आप इसे छिलिए। ये लहसुन बहुत ही आसानी से छिल जाता है क्योंकि इसका छिलका बिल्कुल मुलायम हो गया है, तो इसे छिलना बहुत ही आसान हो जाता है। न तो हमें लहसुन को पानी में भिगाना है और ना ही हमें इसे पकाना है, बस इसे हमें कुकर में रख देना है, जिससे लहसुन का छिलका मुलायम हो जाता है और इसे छिलना बहुत ही आसान हो जाता है। इस तरीके से आप किलो किलो भर लहसुन मिनटों में छिलकर रख सकते हैं और जो छोटे लहसुन हैं उन्हें छिलना तो और भी आसान हो जाता है।
आप।
सोच रहे होंगे कि ये लहसुन तो पक गया है, मगर ये लहसुन पकता नहीं है, सिर्फ इसका छिलका मुलायम होता है। बहुत से लोगों को एक साथ ज़्यादा लहसुन छिलना पड़ जाता है, तो उनके लिए ये टिप काफ़ी कारगर है। देखिए कितनी आसानी से लहसुन छिल जा रहा है, इसमें हमें कोई भी मेहनत नहीं करनी पड़ रही है। आप चाहे तो इसे हाथ से या फिर चाकू की मदद से भी छिल सकते हैं। देखिए लहसुन कितनी आसानी से छिल गया है और ये पका भी नहीं है। I hope आपको लहसुन छिलने का तरीका पसंद आया होगा। किसको किसको ये तरीका पसंद आया मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। दूसरी टिप है पुराने ब्रश को लेकर। दोस्तों ये मेरे पास पुराना ब्रश है, इसका इस्तेमाल कई तरीके से किया जाता है, मगर मैं आपके साथ एक टिप शेयर कर रही हूँ। तो उसके लिए मैंने ब्रश का ऊपरी पार्ट गरम चाकू से कट कर लिया है। चाकू तेज़ गरम रहना चाहिए जिससे ये आसानी से कट जाता है। अब इसके ऊपर हमें लगा देना है डबल साइडेड टेप। अब इसे हम लगाएंगे अपने सिंक के पास, जहां पर हम बर्तन मांजते हैं वहां पर इसे हम लगा देंगे और इस पर लगाएंगे हम ब्रश। ब्रश का इस्तेमाल हम बर्तन मांजने में करते हैं। जब हमें कुकर साफ़ करना होता है तो उसकी सफाई हम ब्रश से ही करते हैं। तो यहाँ पर हम ब्रश हैंग कर देंगे। ये देखने में भी अच्छा लगता है और हमें तुरंत ही मिल जाता है। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। आपको मेरी कौन सी टिप सबसे ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.